नमस्कार, मैं हूँ फरहान और एस पी एन नाइन के इस खास कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। उद्धव ठाकरे ने जैसे ही मुख्यमंत्री पद की शपथ ली और बड़े बड़े वादे भी करने लगे, जो वादे किए उनको पूरा भी करने की स्थिति आ चुकी है। कुछ वादे ऐसे भी हैं जहाँ पर कुछ तकनीकी परेशानियाँ हैं और उनको पहले उद्धव ठाकरे ने नहीं समझाया, लेकिन अब समझा रहे हैं। उनका पहला वादा था जो मेट्रो मेट्रो के लिए, कार पार्किंग के लिए जो पेड़ काटे जा रहे थे, उनके प्रदर्शनकारी थे, उनको उनके ऊपर केस फ़ाइल कर दिया गया था और पेड़ों की कटाई पर रोक भी लगवा दी और जो केस फ़ाइल किया गया था उसे भी वापस ले लिया। ये बहुत ही अभूत अभूतपूर्व पूर्व फैसला था जो कि लिया गया उद्धव ठाकरे द्वारा। उसके बाद उन्होंने किसानों के कर्ज माफ़ी की बात कही थी और कहा था दो लाख रुपए तक का कर्ज माफ़ कर दिया जाएगा, लेकिन बाद में थोड़ी तकनीकी परेशानियाँ थीं या फिर जो भी हो सकता है, बाद में उस बात में थोड़ा सा बदलाव किया गया। उन्होंने कहा कि जो दो लाख रुपए से ऊपर का कर्ज ले चुके हैं वह इस योजना के अंतर्गत नहीं आएँगे, सिर्फ वही इस योजना के अंतर्गत आएँगे जिन्होंने दो लाख रुपए का ही कर्ज लिया है। तो यहाँ पर किसानों में रोष भी है और कह रहे हैं कि शायद ये वादा पूरा नहीं किया जा रहा है। लेकिन एक वादा और भी था जो अब तक सुनाई नहीं आ रहा है और कोई इसके बारे में ना तंज कस रहा है ना इस विवादों में यह बात आ रही है। तो मैंने कहा क्यों ना आपसे ही इस बात के को शेयर कर लिया जाए और आपसे ही इसमें बात कर ली जाए। तो चर्चा का विषय यह है कि एनसीपी और कांग्रेस ने एक वादा किया था, अपने मैनिफेस्टो में डाला था, घोषणा पत्र में, कि मुस्लिम समाज की शिक्षा के लिए पाँच प्रतिशत का आरक्षण दिया जाएगा महाराष्ट्र में। लेकिन सरकार आती है, किसानों की बात भी होती है, सारी बातें हो रही होती हैं, लेकिन इस वादे की सुनवाई नहीं होती है। नवाब मलिक भी बीच में आए, उन्होंने nrc को लेकर, नागरिकता संशोधन कानून को लेकर भी उद्धव ठाकरे से मिले। उद्धव ठाकरे ने जब वो मिले तो उनका सम्मान भी किया और उनकी बात को आगे भी रखा और कहा कि महाराष्ट्र में यह कानून लागू नहीं होगा। लेकिन जब अल्पसंख्यकों के यानी कि मुस्लिम समाज के जो शिक्षा के आरक्षण की बात थी वह क्यों नहीं उठाई जा रही है, वह बात सामने क्यों नहीं आ रही है कि वह पूरी होगी या नहीं होगी, कब से यह बात लागू होगी, इसमें बड़ी कश्मकश दिखाई दे रही है और लगता है कि यह एक ऐसा वादा है जिसको पूरा नहीं किया जाएगा या फिर इस वादे को यदि पूरा करने की स्थिति आई भी तो सरकार गिर जाएगी। तो यहाँ पर अल्पसंख्यकों को शायद फिर ठगा जा रहा है उन्हें और वह ठगा हुआ महसूस कर भी रहे होंगे, लेकिन अल्पसंख्यक भी इस बात को नहीं उठा रहे हैं। तो हमें लगा कि हम ही इस बात को आप तक पहुंचा देते हैं। तो आप बताइए, क्या इस आरक्षण के वादे को पूरा किया जाएगा? और यदि वे पूरा करते हैं तो क्या सरकार अल्पमत में आ जाएगी, गिर जाएगी, या फिर आगे उनको कभी आने का मौका नहीं मिलेगा, इसलिए वह <clears throat> मुसलमानों को लेकर किसी भी प्रकार का वादा पूरा नहीं करना चाहते हैं? तो आपकी राय महत्वपूर्ण है, अपनी राय देना बिल्कुल भी ना भूलें। कार्यक्रम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, आपका लाइक भी महत्वपूर्ण है और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए इजाज़त चाहूँगा, नमस्कार।